नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Abhay Kumar Sharma. आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। और आज के वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप अगर एक ही कैरेक्टर के अलग अलग वेरिएशंस अगर क्रिएट करना चाहते हैं, यानी कि एक ही टाइप का जो कैरेक्टर है, एक ही रिग है, बट उसी से आप अलग अलग कैरेक्टर आप क्रिएट करना चाहते हैं, तो आप वो आप कैसे कर सकते हैं। हालांकि जो स्टाइलिंग जो मैंने आपको बताया था पहले, मैंने इसके बारे में एक और वीडियो बनाया है, बट वो डिफरेंट है, ये जो है ये थोड़ा डिफरेंट है। और यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा बेसिकली कि जो प्रॉक्सीज़ हम लोग क्रिएट करते हैं और जो लाइब्रेरी ओवरराइड हम लोग क्रिएट करते हैं उनके बीच में क्या अंतर है। अब ये प्रॉक्सी क्या होता है ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया है, उसको आप देख लीजिए अगर आपने नहीं देखा है तो कैसे आप किसी फाइल को लिंक करते हैं। यहाँ पे ये जो है ये मैंने यहाँ पे आपको दिखाया है, जो कि एक ही कैरेक्टर है, उसको मैंने यहाँ पे ला करके उसमें अलग अलग टाइप के ये जो जो उसका बोन है वो मैंने चेंज कर दिया, ठीक है। इसका देखिए यहाँ पे मैंने जो इसका शर्ट है उसको चेंज कर दिया और यहाँ पे इसकी आंखें में भी मैंने चेंज कर दिया कलर्स, ठीक है। तो वो कैसे कर सकते हैं, इसमें कुछ फीचर जो है वो एक्सपेरिमेंटल है, कुछ अभी काम कर रहे हैं क्योंकि लाइब्रेरी ओवरराइड्स अभी एक्सपेरिमेंटल फीचर, इसलिए आपको मेक प्रॉक्सी भी देखने को यहाँ पे मिलता है, ठीक है। बट फ्यूचर में ये सारी चीज़ें आने वाली हैं। ओके, बट उसके पहले अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप चैनल को फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हैं, मुझे अगर आप फाइनेंशियली सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप चैनल के मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं अपना tutorial. तो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि आप कैसे एक कैरेक्टर को दूसरे blender फाइल में इंपोर्ट कर सकते हैं लिंक के थ्रू, ठीक है। जो लिंक्ड होगा, यानी कि आप जो जो भी चेंजेस आप करेंगे ओरिजिनल फाइल में, आपको वो जहाँ जहाँ पे उस फाइल को आपने लिंक किया है उसमें भी वो चेंजेस आपको दिखते हैं, ठीक है। उसको उसमें किसी तरह का एनिमेशन डालने के लिए हम लोग उसमें प्रॉक्सी यूज़ कर लेते हैं, जहाँ पे आप जो उसका रिग है, सपोज़ जो कैरेक्टर है उसका रिग आपने उसको प्रॉक्सी कर लिया तो वो लोकल बन जाता है और उसको फिर आप एनिमेट कर सकते हैं अपने हिसाब से। बट प्रॉक्सीज़ में एक प्रॉब्लम है जो मैं आपको यहाँ पे अभी दिखाऊंगा। ओके, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये मेरा सीन है, इसको मैं ऐसा कर देता हूँ भाई, जो मेरा you know camera और लाइट्स जो है वो मैं यहाँ पे मैं डाल सकता हूँ। इसका नाम ही हम लोग कर देते हैं कैमरा एंड लाइट्स, ठीक है, ताकि मालूम चले, कन्फ्यूज़न नहीं हो। ओके, इसको मैं बंद कर देता हूँ और हम लोग सीन कलेक्शन में लिंक करते हैं एम जे ओ कैरेक्टर। यहाँ पे मैं ये जो है चंटू वाला कैरेक्टर, इसको मैं यहाँ पे लेता हूँ। कलेक्शन में जाके हम लोग ये वाला जो कलेक्शन है जिसके अंदर उसका मैश भी है और उसका रिग भी है, वो मैं यहाँ पे लिंक कर रहा हूँ। ओके, लिंक करने के बाद ये यहाँ पे आ जाएगा। इसको हम लोग यहाँ पे रीनेम करते हैं चंटू ए, ठीक है।
और इसको हम लोग यहाँ पे मान लीजिए एनिमेट करना चाहते हैं, तो जो लिंक्ड कैरेक्टर होता है उसको आप कुछ नहीं कर सकते, वो सिर्फ उसको पोजीशन कर सकते हैं आप, ठीक है, रोटेशन ये सब बेसिक ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं। बट अगर मान लीजिए आपको रिग करना, ये करना है, इसका रिग चेंज करना है, इसमें रिग में मतलब एनिमेशन डालना है इसके अंदर, तो ये जो इसका जो रिग है इसको आपको प्रॉक्सी इसका क्रिएट करना पड़ेगा। वो कहाँ से करते हैं हम लोग, हम लोग पहले ये मैं ऑन कर लेता हूँ और ये भी ऑन कर लेते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग जाते हैं ऑब्जेक्ट में और यहाँ पे आपको मिलता है रिलेशंस, यहाँ पे हम लोग क्रिएट करते हैं मेक प्रॉक्सी, और इसमें आपको जो भी इसका जो लिस्ट है इसमें आपको मिल जाएगा कि किस चीज़ को आप कंट्रोल करना चाहते हैं। तो मुझे इसका जो रिग है वो कंट्रोल करना है। तो ये करने के बाद देखें कि यहाँ पे एक रिग क्रिएट हो गया, ठीक है। और इसको मैं हाइड कर सकता हूँ चाहूँ तो, बट हाइड नहीं करेंगे। इसको हम लोग एक काम कर सकते हैं, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जब मैं सेलेक्ट करूँ तो ये जो मैश है वो सेलेक्ट नहीं हो, तो यहाँ से जो सेलेक्टेबिलिटी का जो ऑप्शन है वो मैं ऑन कर लेता हूँ और इसको बंद कर देता हूँ, ताकि जब भी मैं क्लिक करूँ तो जो, जो रिग है वो सेलेक्ट हो। और अभी यहाँ पे दिख नहीं रहा क्योंकि इसका जो विजिबिलिटी है मुझे इन फ्रंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये अभी यहाँ पे दिख रहा है। तो अभी इसको अगर मैं सेलेक्ट करके इसके पोज मोड में जाऊँ तो मैं इसको आराम से एनिमेट कर सकता हूँ, ठीक है, ठीक है। तो ये मैं इसे यहाँ पे ऐसे कर सकता हूँ। अब मान लीजिए कि सॉरी क्या हो रहा है, कंट्रोल टैब, ओके। <clears throat> तो अभी मान लीजिए कि ये तो हो गया और यहाँ पे ये सेलेक्ट नहीं हो सकता क्योंकि मैंने यहाँ पे हटा दिया है। तो ये ये एक कैरेक्टर है जिसको मैंने कर लिया। अभी मुझे मान लीजिए सेम कैरेक्टर चाहिए बट इसका जो एनिमेशन है या जो पोज है वो थोड़ा डिफरेंट हो, तो क्या हम इसको डुप्लीकेट कर सकते हैं? आप इसको डुप्लीकेट कर सकते हैं, बट फिर आपका ये जो रिग आपने क्रिएट किया है ना, जो प्रॉक्सी किया है वो काम नहीं करेगा, तो उसको भी करना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या हम लोग सीधा लिंक करते हैं, ठीक है, फाइल लिंक, और जो सेम कैरेक्टर उसको मैं यहाँ पे लिंक करता हूँ, ठीक है। अब प्रॉब्लम क्या है, ये है चंटू बी जो मैंने अभी इंपोर्ट किया, ठीक है, और इसको मैं थोड़ा सा मूव कर लेता हूँ। आप देखें कि जो मैंने कैरेक्टर इंपोर्ट किया है वो उसका ऑलरेडी ये रिग चेंज्ड है, ये चेंज्ड है। क्यों? क्योंकि जो रिग मैंने यहाँ पे ये किया, चेंज किया प्रॉक्सी के थ्रू, वो ऑल समहाउ इससे ये लिंक्ड है। तो मैं इसमें कुछ नहीं कर सकता, इसका मैं प्रॉक्सी क्रिएट कर सकता हूँ पर उससे कोई फ़ायदा होता नहीं है। अभी देखिए <clears throat> अगर मैं यहाँ पे जाता हूँ और इसके पोज मोड में जाके जो भी चेंजेस करूँगा वो दूसरे वाले में भी दिखता है, जो कि मुझे नहीं चाहिए। तो ये प्रॉक्सी के थ्रू करना बहुत ही डिफ़िकल्ट है, ये नहीं कर सकते आप प्रॉक्सी के थ्रू।
ठीक है, तो इसके लिए हम लोग यूज़ करते हैं क्या, library overrides. तो वो मैं आपको करके दिखाता हूँ। ठीक है, तो उसके लिए मैं आपको क्या आ, सबसे पहले मैं दिखाता हूँ कि मैं कौन सा फ़ाइल यूज़ कर रहा हूँ यहाँ पे। तो वो जो है वो फ़ाइल है, मैंने ऑलरेडी इसके बारे में बात किया जब मैंने इसका वॉक साइकिल बनाया था। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो कैरेक्टर है ये कैरेक्टर है जो कि मैंने आपको बताया था एक्शंस के बारे में, नॉन लीनियर एक्शन एडिटर के बारे में कैसे करते हैं, you know walk move, ये सब सारी चीज़ें मैंने बताई थी। इसका tutorial का लिंक आपको मिल जाएगा कहीं पे साइड वाइड में, इधर कहीं दिख रहा होगा। <clears throat> तो ये कैरेक्टर को मैं इंपोर्ट करूँगा, लिंक करूँगा दूसरे फाइल में, और इसके पोज में थोड़ा बहुत चेंजेस करूँगा जो एनिमेटेड नहीं है बोन। ठीक है, और यहाँ पे वैसे भी कोई ये नहीं है, you know कोई रिग रिग में जो बोन है उसमें किसी तरह कोई की फ्रेम नहीं है, क्योंकि सारा चीज़ यहाँ से कंट्रोल हो रहा है। ठीक है, तो अभी मैं जाता हूँ फाइल में न्यू डोंट सेव, और हम लोग सब डिलीट कर लेते हैं। चलिए ये यहाँ पे हम लोग करते हैं लिंक, और और मैं वो फाइल इंपोर्ट करता हूँ। ठीक है, यानी लिंक करता हूँ। तो कलेक्शंस यहाँ पे चंटू, और इसको मैं लिंक करता हूँ। तो देखिए ये कैरेक्टर यहाँ पे आ गया और इसके अंदर ये एनिमेशन है, राइट। और यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे क्या, यहाँ पे हम लोग यूज़ करेंगे library overrides. तो हम लोग जाएंगे ऑब्जेक्ट में रिलेशंस, और इसको हम लोग कर देते हैं ऑन मेक लाइब्रेरी ओवरराइड, और यहाँ पे हम लोग चंटू मेटा रिग सेलेक्ट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे जो ध्यान देने वाली बात यह है कि जो कैरेक्टर हम लोगों ने इंपोर्ट किया है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे एक लिंक इस तरह का बना हुआ है, यानी कि ये हम लोगों ने लिंक किया हुआ है जो जिसको ओवरराइड किया जा सकता है। ठीक है, तो ये अगर मैं सेलेक्ट करता हूँ तो मैं इसको मूव कर सकता हूँ, और ये जो जो एम्प्टी है इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये है मेरा कैरेक्टर वन। ठीक है, और इसमें मान लीजिए कि मैं इसके पोज मोड में गया और मैंने थोड़ा बहुत चेंजेस कर दिया, राइट, कुछ ऐसा कर दिया मैंने। तो अभी क्या होगा कि ये ऐसे ही चलेगा, राइट। और अगर मान लीजिए कि मैं एक और कैरेक्टर यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ तो कैसे कर सकते हैं। ये एनिमेशन जो है वन से हंड्रेड है तो इसको मैं वन से हंड्रेड कर देता हूँ। ये चंटू वन है और मैं एक और लिंक करता हूँ। एक्चुअली ये लिंक करने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा अगर चाहें तो कलेक्शन को यहाँ से इंस्टेंस कर सकते हैं, ठीक है। बट हम लोग यहाँ पे जाते हैं, लिंक यहाँ से भी करके दिखाता हूँ मैं, ठीक है। दोबारा हम लोग इसको लिंक करते हैं और लिंक करने के बाद रिलेशंस मेक library overrides ये सेलेक्ट कर लेता हूँ मैं, ठीक है। तो ये है चंटू बी और इसको हम लोग ये इधर कर लेता हूँ मैं, इसको इधर कर लेता हूँ मैं, ठीक है। और इसके पोज में जाके भी हम लोग थोड़ा बहुत चेंजेस कर देते हैं। तो आप देखेंगे कि जो यहाँ पे मैं जो भी चेंजेस कर रहा हूँ वो दूसरे वाले में नहीं जा रहा क्योंकि वो दोनों लिंक्ड नहीं है, ठीक है। तो ये मैंने ऐसा कर दिया इसके अंदर, ठीक है। अभी क्या होगा, दोनों चलेंगे। तो लाइब्रेरी ओवरराइड्स में ये एक फैसिलिटी आपको मिलता है। दूसरा क्या है कि आपको फाइल में जाके लिंक करने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा यहाँ से इंस्टेंस से ही जाके आप क्रिएट कर सकते हैं। तो जो इंस्टेंस हम लोग करेंगे वो चंटू का करेंगे, ये ये हम लोग नहीं करेंगे। तो यहाँ पे मैं इसे क्लिक करता हूँ, चंटू ये आ गया इधर, और फिर से इसको हम लोग object relations library overrides Chantu meta rig, और ये वापस जहाँ पे उसका डिफ़ॉल्ट पोजीशन वहाँ चला जाता है, बट मैं इसको मूव कर लेता हूँ। चलिए इसको मैं इधर ले लेता हूँ, और Z one eighty degrees इधर से आएगा, राइट। तो ये चल रहा है। आ, इसमें भी हम लोग चेंज कर लेते हैं। तो इसको सेलेक्ट करता हूँ मैं और ये सब एक्चुअली मैं ज़ॉम्बीज़ बना रहा हूँ <laughs> यानी कि सब डेड है, गर्दन टूटी हुई है, ओके। तो ये देखिए, तो आप लाइब्रेरी ओवरराइड्स के अगर आप यूज़ करते हैं तो आप ये सब काम कर पाएंगे। हालांकि इसमें और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि अगर आप चाहें तो जो मटेरियल है ऑब्जेक्ट का उसको आप चेंज कर सकते हैं। जैसे कि ये मान लीजिए मुझे इसका जो आई का जो कलर है वो चेंज करना है या कुछ चेंज करना है, इसलिए सारी चीज़ों को चेंज करना है, कैसे करेंगे हम लोग। तो पहले मैं ये ऑन कर लेता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आपको ये है चंटू, इसको सी कर देते हैं <clears throat> तो इसका मान लीजिए कि मुझे ये जो ड्रेस है इसका कलर चेंज करना है, तो कै-, कैसे करेंगे इसको? हालांकि मैं ये जो बता रहा हूँ ये फीचर अभी बहुत ही एक्सपेरिमेंटल है, इसीलिए आपको यहाँ पे लाइब्रेरी ओवर राइड्स के साथ साथ आपको मेक प्रॉक्सी भी मिलता है, क्योंकि मेक प्रॉक्सी जो है बहुत ही पुराना फीचर है और ये अभी भी हम लोग यूज़ करते हैं। मेक जो लाइब्रेरी ओवर राइड्स है वो जो मैंने ये जो बताई आप आराम से कर सकते हैं। इसके अलावा जो मैं अभी आपको बताने जा रहा हूँ वो एक्सपेरिमेंटल है, जो कि आने वाले फ्यूचर्स में मे बी 2.9 में या nine point, two point nine one में जो है वो कंप्लीट फीचर के साथ आ जाए, बट अभी नहीं है, क्योंकि अगर मैं इसके पेज पे जाता हूँ, सॉरी, तो देखिए ये है लाइब्रेरी ओवर राइड्स के बारे में जो मैनुअल हेल्प है, और ये यहाँ पे साफ लिखा हुआ है it is considered as experimental. ठीक है, तो इस बात का हम लोग को ध्यान यहाँ पे रखना है। बट जो आ, फ्यूचर में क्या कर पाएंगे वो मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। सपोज़ कि ये कलर मुझे चेंज करना है तो मैं इसको सेलेक्ट करूँगा, इसके मैश डेटा को यहाँ पे देखिए लिंक जो है वो दिखा रहा है। तो इसको अगर मुझे ओवरराइट करना है, ओवरराइट करने का मतलब क्या होता है कि जितने भी यहाँ पे जो डेटा है वो आ रहा है जो ओरिजिनल फाइल है वहाँ से, बट सपोज़ कि सिर्फ इसका एक फ़ीचर को मैं चाहता हूँ कुछ चेंज कर दूँ, तो उसको हम लोग उस फीचर को हम लोग ओवरराइड करते हैं। ठीक है, जैसे कि ये कलर है, इसका जो मटेरियल है उसको हम लोग ओवरराइड करेंगे। यहाँ पे कैसे करेंगे, तो ये जो लिंक्ड है इसको पहले हम लोग शिफ्ट क्लिक करेंगे इसके ऊपर, ठीक है, उसके बाद हम मटेरियल में जाएंगे और मटेरियल में जाने के बाद यहाँ पे हमको ये जो लिंक दिख रहा है इस पर भी शिफ्ट क्लिक करेंगे और उसके बाद मैं इसको यहाँ से कलर चेंज कर सकता हूँ। ठीक है, आपको जो भी कलर यहाँ से लेना है आप ले सकते हैं। तो इस तरीके से इसको चेंज कर पाएंगे। इस, आ, इसको मैं काम कर ब्लैक कर देता हूँ और जो इसके जो आइज़ हैं उनको मैं रेड कर देता हूँ। कैसे करेंगे, सेम, पहले इसको, उसके बाद ये और फिर इसको रेड। जो हेक्स कोड है मैं कॉपी कर लेता हूँ ताकि मैं दूसरे वाले आई में भी डाल सकूँ। तो इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे आप क्लिक कर सकते हैं क्या डायरेक्ट, हम्म गुड, और यहाँ पे पेस्ट। तो इसके जो आइज़ है वो हो गया रेड। तो इस तरीके से हम लोग इसको यूज़ कर सकते हैं लाइब्रेरी ओवरराइड्स को। जो कुछ फीचर हैं वो एक्सपेरिमेंटल हैं अभी और कुछ चीज़ों को आप यूज़ कर सकते हैं। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको आप लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आ, बस इतना ही। So thank you so much for watching this video and I will see you next time. Bye bye.